हेलो दोस्तों, state level police recruitment board Assam Guwahati ने रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया दोस्तों APRO Assam police radio organisation में कांस्टेबल पोस्ट के लिए, जिसमें जो टोटल पोस्ट यहाँ पे 487 पोस्ट है। तो डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है यहाँ पे, और इसका जो फॉर्म भरने का स्टार्ट डेट हो चुका है आपका 16 फरवरी से, और इसको आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं आप 17 मार्च 2022 तक। तो दोस्तों जल्दी से देख लेते हैं इस कंप्लीट नोटिफिकेशन को। तो इस वीडियो में वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नोटिफिकेशन चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एडवर्टाइजमेंट जो जारी किया गया था वो आपका 15 फरवरी 2022 को जारी किया गया था। और यहाँ पे टोटल जो पोस्ट का नाम दिया हुआ है, मैसेंजर, कारपेंटर, डिस्पैचर, राइडर और यहाँ पे ड्राइवर का पोस्ट जो है यहाँ पे। तो इसका जो पे स्केल है वो फोर्टीन थाउजेंड से sixty thousand five hundred rupees है और पे बैंड टू होगा। और इसके साथ आपको अलग से जो अलाउंस होते हैं वो आपको मिल जाएगा। तो इसका जो फॉर्म फिलअप करने का स्टार्ट डेट आपका 16 फरवरी 2022 से 17 मार्च 2022 तक फॉर्म को फिलअप किया जा सकता है। और इसका जो लिंक है आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, W W dot S L P R B Assam dot in पर आप जाकर के फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इस यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी है, कोई भी फ़ी नहीं है, यहाँ पे कोई फ़ी पे नहीं करना होगा। और इसकी जो सिलेक्शन है प्रोसीजर वो आगे हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो उससे पहले देख लेते हैं यहाँ पे vacancy detail and essential educational qualification और अदर क्राइटेरिया क्या क्या है। तो यहाँ पे ए पी आर ओ में जो पहला जो पोस्ट है आपका कांस्टेबल का, वह ग्रेड पे है उसका सिक्सटी टू हंड्रेड रुपीज़ और यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो है फोर हंड्रेड फोर्टी वन है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अनरिजर्व यानी जनरल कैटेगरी के लिए three hundred three hundred twelve post है, O B C M O B C के लिए नाइन्टी, एस सी के लिए ट्वेंटी वन, एस टी के लिए सिक्सटीन और एस टी के लिए टू है। तो यहाँ पे टोटल जो पोस्ट है आपका फोर हंड्रेड फोर्टी वन हो गया। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में अगर बात करें तो यहाँ पे टेन प्लस टू साइंस के साथ होना चाहिए, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ वाले कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बायोलॉजी वाले कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते हैं और आर्ट्स के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे ten plus two science with physics, chemistry and mathematics यहाँ पे कंपलसरी सब्जेक्ट है। और यहाँ पे दूसरा जो पोस्ट है आपका कांस्टेबल you B, तो इसमें आपका टोटल पोस्ट यहाँ पे टू है और इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, किसी भी आर्ट्स साइंस कोई भी सब्जेक्ट में यहाँ पे बस इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। तो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड इसका ग्रेड पे है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे रिजर्वेशन थर्टी परसेंट फिक्स किया गया है गवर्नमेंट कैंडिडेट के लिए। अगर तीसरा जो पोस्ट है constable messenger with grade pay वहाँ पे फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ है। टोटल पोस्ट यहाँ पे फोर्टीन है, जनरल के लिए सिक्स, ओ बी सी और एम ओ बी सी के लिए सिक्स, एस सी एस टी के लिए एक एक। तो यहाँ पे टोटल पोस्ट यहाँ पे फोर्टीन और हायर सेकेंडरी पास यानी कि टेंथ क्वालिफाइड होना चाहिए कैंडिडेट और उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, L M V, M M V और एच एम वी यहाँ पे मस्ट है। तो यहाँ ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। तीसरा जो पोस्ट है यहाँ पे, चौथा सॉरी, यहाँ पे कांस्टेबल कारपेंटर का पोस्ट है जिसका ग्रेड पे आपको फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ है और यहाँ पे टोटल जो पोस्ट है वो थ्री है, जनरल के लिए दो, एस सी के लिए एक पोस्ट यहाँ पे रिजर्व किया गया है। इसमें भी आपको हायर सेकेंडरी पास होना है यानी कि टेंथ पास और साथ में आई टी आई की कोर्स यहाँ पे मांगी गई है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कि आई टी आई की कोर्स की ज़रूरत है जिसमें आपका ट्रेड होना चाहिए, कारपेंटर और रिलेटेड ट्रेड हो सकता है। तो यहाँ पे कांस्टेबल डिस्पैचर जो पांचवा पोस्ट यहाँ पे जिसके ग्रेड पे आपका फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे टेन है।
तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन इसके लिए हायर सेकेंडरी पास होना चाहिए। यहाँ पे यहाँ पे भी ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पे कंपलसरी किया गया है, L M V, M M V and H M V, और भी एक्स्ट्रा अगर है तो बढ़िया है। तो अगर बात करें यहाँ पे फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज डिपार्टमेंट में, तो यहाँ पे assistant squad commander with grade pay यहाँ पे फिर सिक्सटी टू हंड्रेड रुपीज़, जिसमें टोटल पोस्ट जो है आपका फाइव पोस्ट है। और इसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे भी आपको ट्वेल्थ पास मांगा गया है, having subject chemistry, physics and mathematics. तो यहाँ पे भी बायोलॉजी के कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं और आर्ट्स के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और अगला जो पोस्ट है आपका ड्राइवर ऑपरेटर, जिसका ग्रेड पे आपका फाइव थाउजेंड है। यहाँ पे टोटल जो पोस्ट है वो ट्वेल्व है। इसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर देखें यहाँ पे तो क्लास एट पास कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उनके पास यहाँ पे लाइसेंस होना चाहिए हैवी मोटर व्हीकल का, यानी एच एम वी की लाइसेंस यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस होना कंपलसरी है। और यहाँ पे टेंथ अगर नहीं भी पास है तो आपको डेट ऑफ बर्थ में आपको एज ए बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो क्लास एट पास होना मैंडेटरी है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो 441 पोस्ट था कांस्टेबल पोस्ट के लिए, उसका जो रिजल्ट होगा फाइनल वो आपका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज। और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज vacancy दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर अदर जो पोस्ट जितने भी हैं उनका जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो स्टेट वाइज बनेगा, यानी कि पूरी Assam के अकॉर्डिंग बनेगा। और अगर बात करें यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो नेशनलिटी इंडियन होना चाहिए, साथ में यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंट ऑफ Assam, यानी कि अदर स्टेट वाले कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे वो उनका पास पीआरसी होना मैंडेटरी है, तो जिनके पास पीआरसी है वही कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करिए, उसके अलावा अदर अप्लाई करने से कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरा जो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर होना है, अगर आप लोकल यहाँ पे हैं, Assam के हैं, बट पीआरसी है आपके पास और एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और तीसरा जो है कैंडिडेट को असमीज लैंग्वेज आनी चाहिए बोलने के लिए। तो अगर बात करें यहाँ पे एज लिमिट की, तो ड्राइवर पोस्ट के लिए और कांस्टेबल पोस्ट के लिए यहाँ पे एज लिमिट जो मैक्सिमम किया गया अठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यह कैलकुलेट किया जाएगा आपको एक जनवरी दो हज़ार बाईस के, तो यानी कि जो डेट ऑफ बर्थ आपका बॉर्न होना चाहिए वो हुआ एक जनवरी दो हज़ार चार से पहले और एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ संतानवे के बाद। तो अगर बात करें यहाँ पे for the post of assistant squad commander, तो यहाँ पे ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर ईयर के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा यहाँ पे as per government policy five year for S C S T and S T candidate और three year for O B C और एम ओ बी सी। और यहाँ पे मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड की अगर बात करें तो यहाँ पे हाइट चाहिए जनरल एंड ओ बी सी और M O B C S C candidate के लिए one sixty two point five six male candidate के लिए और फीमेल के लिए one fifty four point nine four और एस टी कैंडिडेट यहाँ पे one sixty point zero two centimetre male candidate के लिए, फीमेल के लिए one fifty two point four zero. और यहाँ पे चेस्ट की अगर बात करें तो मेल एंड ट्रांसजेंडर के लिए यहाँ पे है जनरल ओबीसी और M O B C S C S T के लिए यहाँ पे एटी सेंटीमीटर और एक्सपेंड करना है फाइव सेंटीमीटर यानी एटी फाइव सेंटीमीटर। और एस टी एच कैंडिडेट के लिए यहाँ पे seventy eight centimetre minimum chest होना चाहिए, प्लस फाइव सेंटीमीटर आपको यहाँ पे एक्सपेंड करना होगा। तो अगर बात करें हाउ टू अप्लाई ऑनलाइन, तो सिंपल इसका वेबसाइट जो लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ पे क्लिक करके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। वहाँ पे जो प्रोसीजर है आपको रजिस्टर करना होगा उस पोर्टल पे valid mobile number and email ID से।
तो उसके बाद slprb की वेबसाइट पर जाकर के आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना है लॉगिन करके। उसके बाद उसमें आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने की फ़ोटो जो आपकी होगी मैक्सिमम साइज़ उसका four fifty K B and signature hundred K B का यहाँ पे अपलोड करना होगा। और अगर आपको फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आई बटन पर क्लिक करके आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, how to edit photo for application form. और यहाँ पे डॉक्यूमेंट साथ में अपलोड करने हैं जो S H S L C, H S S L C यानी कि इंटरमीडिएट और मैट्रिक के सर्टिफिकेट्स। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ में आपको admit card यहाँ पे अपलोड करना है, साथ में एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन कार्ड को भी यहाँ पे अपलोड करना है, साथ में ड्राइविंग लाइसेंस को भी अपलोड करना है यहाँ पे अगर आप मैसेंजर एंड डिस्पैचर राइडर और ड्राइवर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। और यहाँ पे अगर आपके पास एनसीसी की सर्टिफिकेट है तो बढ़िया आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाएंगे, तो आपको उस सर्टिफिकेट को यहाँ पे अपलोड करना होगा। और जब पीएसटी, पीईटी और रिटन एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा तब आपको उसी डिस्ट्रिक्ट में जाना है जहाँ से आपका पीआरसी बना हुआ है। तो अगर बात करें यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो यहाँ पे जो रिटन एग्जाम होगा उससे पहले आपका फिजिकल टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा, पीएसटी और पीईटी। पीएसटी में आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा, उसमें सिर्फ आपकी फिजिकल स्टैंडर्ड चेक किया जाएगा एज पर एप्लीकेशन फॉर्म। और जब फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यानी पीईटी जो होगा वो आपका फोर्टी मार्क्स का होगा। यहाँ पे दो उसमें इवेंट ऐड किए गए हैं, रेस एंड लॉन्ग जंप। तो रेस जो आपको फोर्टी मिनट में कंप्लीट करना है थ्री पॉइंट टू किलोमीटर, जिसमें आपको मार्क्स मिलेंगे और जितना जल्दी आप करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलेगा। लॉन्ग जंप, लॉन्ग जंप जो है आप यहाँ पे three thirty five centimetre cover करना है यहाँ पे, जिसमें आपको तीन चांस दिया जाएगा कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पे रेस के लिए ट्वेंटी मार्क्स है और यहाँ पे लॉन्ग जंप के लिए ट्वेंटी मार्क्स है। अगर आप रेस में ट्वेंटी मार्क्स पूरा चाहते हैं तो आपको दस मिनट के अंदर कंप्लीट करना होगा थ्री पॉइंट टू किलोमीटर। और लॉन्ग जंप में अगर आप फुल मार्क्स चाहते हो तो आपको फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर कवर करना होगा ट्वेंटी मार्क्स के लिए। तो अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे रेस जो आपका एट मिनट में आपको सिक्सटीन हंड्रेड मीटर कंप्लीट करना होगा और लॉन्ग जंप में आपको two hundred forty four centimetre यहाँ पे कंप्लीट करना होगा। तीन चांस आपको भी यहाँ पे मिलेगा। और आपको अगर रेस में फुल मार्क्स चाहिए ट्वेंटी मार्क्स तो आपको थ्री हंड्रेड थर्टी सेकंड यानी पाँच मिनट तीस सेकंड में आपको सोलह सौ मीटर की दौड़ कंप्लीट करनी होगी। और लॉन्ग जंप में आपको थ्री हंड्रेड एटी नाइन सेंटीमीटर कूदना होगा ट्वेंटी मार्क्स के लिए। और अगर ड्राइविंग टेस्ट की बात करें यहाँ पे तो ड्राइविंग टेस्ट में आपको मैक्सिमम मार्क्स जो है आपको टेन मिलेगा, मिनिमम आपको पास मार्क्स वहाँ पे फाइव रखा गया है, जिसके लिए यहाँ पे स्टेप्स दिए गए हैं कि किस में कितना मार्क्स दिया जाएगा। तो पीईटी एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद आपको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो रिटन टेस्ट में अगर बात करें assistant squad commander in F E and F E S और कांस्टेबल इन ए पी आर ओ, तो वहाँ पे आपका फोर्टी फाइव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें आपको टाइम जो दिया जाएगा नब्बे मिनट का टाइम होगा। और ये जो सिलेबस होंगे आपका क्लास नाइन एंड टेन का क्वेश्चन होगा। और यहाँ पे टोटल मार्क्स आपका फोर्टी फाइव होगा, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है और यह एम सी क्यू टाइप में एग्जाम होगा। तो यहाँ पे जो अगर बात करें driver operator in F and E S में पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे forty five M C Q question होंगे। यहाँ पे टोटल मार्क्स भी फोर्टी फाइव होगा, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और इसकी जो सिलेबस होंगे आपका एग्जाम का वो क्लास सेवन और एट लेवल का क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे, नाइन्टी मिनट यहाँ पे भी समय दिया जाएगा।
तो अगर बात करें यहाँ पे जो syllabus जो होगा वो elementary arithmetics, general English, logical reasoning और मेंटल एबिलिटी और Assam की history, geography, polity and economy से क्वेश्चंस रहेंगे and general awareness, general knowledge and current affairs of India का क्वेश्चन रहेगा। और यहाँ पे एक्स्ट्रा टेन मार्क्स दिया जा सकता है एक्स्ट्रा क्यूरिकुलर एक्टिविटी के लिए। अगर आप, आपका जो ट्वेल्थ का मार्क्स है वो सिक्सटी परसेंट से ऊपर है तो आपको टू मार्क्स मिलेंगे, और अगर आपका सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर है तो यहाँ पे फाइव मार्क्स मिल सकता है। और अगर आप एनसीसी की बेस्ट कार्ड यानी कि सी सर्टिफिकेट आप ले रखे हो तो फाइव से फाइव मार्क्स यहाँ पे आपको एडवांस में मिल जाएंगे। तो इसके लिए आपको कोई एग्ज़ाम वगैरह नहीं देना होगा। तो यहाँ पे पाँच जो नेक्स्ट है आपका ओरल और वाइवा वॉइस चेक करने के लिए आपको मैक्सिमम फाइव मार्क्स यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे अगर फाइनल मेरिट लिस्ट की बात करें कि कैसे बनेगा, तो मेरिट लिस्ट जो है आपका यहाँ पे असिस्टेंट स्क्वाड कमांडर और कांस्टेबल की अगर बात करें तो मार्क्स फॉर पीईटी यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए आपको फोर्टी मार्क्स रखा गया था और एमसीक्यू में आपका फोर्टी फाइव मार्क्स और एनसीसी एंड एकेडमिक क्वालिफिकेशन में आपको टेन मार्क्स मिलेगा। ओरल और वाइवा के लिए आपको फाइव यानी टोटल मार्क्स यहाँ पे हंड्रेड होगा। तो हंड्रेड मार्क्स में से आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा टोटल। और आप यहाँ पे अदर्स का भी देख सकते हो, कांस्टेबल, कारपेंटर और कांस्टेबल मैसेंजर एंड डिस्पैचर्स के। तो यहाँ पे सबके अलग अलग मार्क्स हैं, हंड्रेड मार्क्स है, किसी का वन हंड्रेड फाइव मार्क्स है। तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ और डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you guys, thanks for watching this video. Subscribe notification, be notified yourself.